जय हिंद दोस्तों, आज जो है bihar police के सिलेबस जो है नए पैटर्न के आधारित पर लोकतंत्र की उपलब्धियां जो है आज जितने भी इनके इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बन रहे हैं वह सभी क्वेश्चंस जो है आप सभी को कराने वाले हैं। जो जिन भी छात्रों ने यूनिट थ्री नहीं देखा है, यूनिट थ्री यानी कि इकाई थ्री में लोकतंत्र में प्रतिस्पर्धा एवं संघर्ष पे 25 क्वेश्चन जो है बहुत ही ज़्यादा वीवीआई था, वह क्वेश्चन आप सभी को मैंने करा दिया था और उसके थंबनेल पर मैंने लिखा था कि आसान है परंतु बनेगा नहीं। सच में आसान क्वेश्चन था और मिसलीडिंग क्वेश्चन था, जिस वजह से क्वेश्चन जो है बहुत सारे छात्र नहीं बना पा रहे थे। तो लोकतंत्र में प्रतिस्पर्धा एवं संघर्ष अगर आप लोगों ने अगर नहीं वो क्लास किए हैं तो वह क्लास जरूर कर लीजिएगा, उसके बाद ही लोकतंत्र की उपलब्धियां फिर आके कर लीजिएगा। लोकतंत्र की उपलब्धियां में 50 क्वेश्चन है टोटल। 50 क्वेश्चन जो है आप सभी के मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है और आप सभी को जो है ये पीडीएफ जो है आप सभी को मैं दिखा दूं ताकि आप सभी को स्पष्ट जो है विश्वास हो जाए, क्योंकि आप सभी को सबसे पहले विश्वास की ज़रूरत होती है। आपको पता ही होगा कि रैंडम जो है bihar police सीएसबीसी ने सिलेबस का जिक्र किया है और वह कहा है कि मैट्रिक बेस का आप सभी का सिलेबस रहेगा और सिलेबस में कौन-कौन से चैप्टर सब्जेक्ट रहेंगे वो सारी चीज़ें आप सभी को जो है व्याख्या कर दी गई है। तो आप सभी को मैं अभी भी कोई भी बहुत सारे टीचर्स जो है नहीं बता रहे हैं, डायरेक्ट प्रैक्टिस सेट चला रहे हैं, लेकिन मैं आप सभी को सब्जेक्ट वाइज मान लीजिए पॉलिटी में अगर पाँच यूनिट दिया हुआ है, पाँच यूनिट दिए हुआ है या बारह यूनिट दिए हुआ है, तो बारह यूनिट में अगर तीस चालीस पचास सौ क्वेश्चन मिलाकर अगर पाँच सौ क्वेश्चन बन रहे हैं तो अगर बारह यूनिट अगर कंप्लीट करके आप जा रहे हैं, अगर आठ क्वेश्चन पूछ रहा है तो आपका आठ में आठ नंबर मिल जाएगा। इसका रीज़न है आपने सिलेबस को कवर किया है। तो चलिए आप सभी के लिए क्लास जो है स्टार्ट करते हैं, है ना, क्योंकि आप लोग भी जानते हैं समय बहुत ही कम है, ठीक है। तो चलिए क्लास पहले स्टार्ट करते हैं। क्लास का पहला जो है यूनिट नेम जो है लोकतंत्र की उपलब्धियां, यूनिट नंबर चार है और आप सभी को पता ही है कि ये कितना महत्वपूर्ण है। और आप सभी को मैं जो ज़्यादा समय नहीं लेने के लिए क्वेश्चन विथ आंसर आप सभी को लगातार मैं बताते चलूँगा, जिससे आप सभी भी बहुत ही जल्दी मेरे माध्यम से आप अपने खुद के माध्यम से भी याद करते चलेंगे। पहला प्रश्न आप सभी को कहा जा रहा है कि तानाशाही व्यवस्था के बारे में कौन सा कथन जो है वह सही है। तानाशाही हमारे देश में कौन सा व्यवस्था है, तानाशाही व्यवस्था है या लोकतंत्र व्यवस्था है? तो आप सभी को पता है कि हमारे देश में लोकतंत्र व्यवस्था है। तो तानाशाही व्यवस्था में कौन सा कथन जो है सही है? तो ऑप्शन ए कर रहा है कि जनता को जबरन जो है संतुष्ट करना होता है। कोई भी नियम लागू हो गया, काला पानी, कोई भी नियम लागू हो गया तानाशाही में, तो उसमें जो है जनता को जबरन जो है उसमें एक्सेप्ट करना होता है, ना कि उसमें जो है उल्लेख व्याख्या करना होता है कि इसमें ये गलत है वो गलत है। इसमें वोट वोट देने का इसमें कोई ऑप्शन नहीं रहता है, सरकार बनाने का, जनता को चुनने का इसमें कोई ऑप्शन नहीं रहता है। तो तानाशाही व्यवस्था जो है, तानाशाही व्यवस्था के बारे में कौन सा कथन जो है वो सही है? ए, जनता जबरन संतुष्ट होता है, जनता के लोकतंत्र में रुचि नहीं है, या क और ख दोनों। तो आप सभी को पता है कि तानाशाही व्यवस्था में न जनता से कुछ पूछा जाता है और न ही जनता की इसमें मत को आ, माना जाता है। तो आपका ऑप्शन हो जाएगा सी, आ, लोकतंत्र और क और ख, मतलब ए और बी। ठीक है, चलिए क्वेश्चन आप सभी के जो है पचास क्वेश्चन है और पचास क्वेश्चन जो है यह सभी के सभी महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। तो आप लोग जरूर आप लोग जो है इसमें बताएंगे कि कितने क्वेश्चन आप सभी के सही भी हो रहे हैं, क्योंकि यह सभी के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सवाल नंबर दो में क्या पूछ रहा है कि भारत में लोकतंत्र की सफलता के लिए सर्वप्रथम आवश्यक है। भारत में लोकतंत्र की सफलता के लिए सर्वप्रथम आवश्यक है किस चीज़ का? ए, जनता का शिक्षित होना, ऑप्शन बी जनता का अशिक्षित होना, ऑप्शन सी जनता के पास धन होना और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी को पता है कि भारत में लोकतंत्रीय व्यवस्था है और लोकतंत्र की सफलता के लिए सर्वप्रथम क्या है, शिक्षा होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। शिक्षा रहेगा तो जनता के पास धन ऑटोमेटिक आ जाएगा और जनता अशिक्षित रहेगी तो लोकतंत्र में जो है कोई भी जो है शासन अच्छे से काम नहीं कर पाएंगे, कोई भी आकर उसको भटका देगा, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछा जा रहा है सवाल नंबर तीन में कि इनमें से म के जगह पर इनमें से कौन सा कथन जो है वह सही है। ऑप्शन ए कह रहा है कि लोकतंत्र कई प्रक्रियाओं से गुजर गुजरना पड़ता है, लोकतंत्र में कई प्रक्रियाओं से गुजरना पड़ता है, जो कि ये बातें सत्य है। लोकतंत्र में न्याय एवं विकास की धीमी हो जाती है, जो कि ये भी बात सही है। और क और ख यह दोनों, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा सी। देखिए लोकतंत्र कई प्रक्रिया से होकर गुजरती है, जैसे कि आप सभी को पता है लोकतंत्र में आपके जो है मुखिया से लेकर जो है यहाँ पर आपका राष्ट्रपति तक की है लोकतंत्र में इसका व्यवस्था है। और ये लोकतंत्र में न्याय एवं विकास इसकी धीमी हो जाती है, बिल्कुल ये बात सही है। कोर्ट में किसी भी मामले से जा रहा है तो इसकी न्याय में फैसला लेने में जो है यहाँ पर धीमी हो सकती है, लेकिन फैसला जो है यह सर्वमान और आप सभी के हित में होता है, जैसे आप सभी को पता है ये लोकतंत्र का नियम का है। चलिए फिर अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या पूछा जा रहा है कि लोकतांत्रिक व्यवस्था ने निम्न में से किन मुद्दों पर सफलता पाई है। ऑप्शन ए करा है राजनीतिक असमानताओं को समाप्त कर देने के लिए, ऑप्शन बी करा है कि लोगों के बीच टकराव समाप्त कर दिया गया था इसलिए, ऑप्शन सी करा है कि बहुमत समूह और अल्प समूह के साथ एक सा व्यवहार करता है इसलिए, और ऑप्शन डी करा है कि समाज का आखिरी पंक्ति में खड़े लोगों के बीच आर्थिक पैमानों को कम कर देना ये लोकतंत्र की व्यवस्था की मुद्दा की सफलता है। तो ये बिल्कुल सही है। देखिए, लोकतंत्र के अगर व्यवस्था में अगर किसी भी व्यक्ति को अगर रोटी, कपड़ा, मकान, शिक्षा ये सभी अगर सही से नहीं मिल पाए, संतुलनीय तरीके से नहीं मिल पाए, तो लोकतंत्र किस काम का है ना। तो समाज की आखिरी पंक्ति तक खड़े लोगों के बीच आर्थिक पैमानों को कम कर देना यही लोकतंत्र की अच्छी व्यवस्था है। चलिए अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या कर रहा है कि इनमें से कौन सी एक बात लोकतांत्रिक व्यवस्था के अनुरूपी नहीं है। इनमें से कौन सी एक बात लोकतांत्रिक व्यवस्था के अनुरूपी नहीं है? ऑप्शन ए कानून के समक्ष समानता, ऑप्शन बी स्वतंत्र निष्पक्ष चुनाव या उत्तरदायी शासन व्यवस्था, या ऑप्शन डी बहुसंख्यक शासन। तो लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के अनुरूप जो नहीं है वो है बहुसंख्यक शासन। बहुसंख्यक शासन आप सभी को मैं बता दूं क्या है बहुसंख्यक शासन। मान लीजिए अगर आप सभी को प्रधानमंत्री बनना है इन फ्यूचर, आप सभी को पता है कि टोटल सीट 543 है, ठीक है। अगर आप सभी 273 सीट लाते हैं, अगर आप किसी, जैसे मान लीजिए कि आप अगर आगे चलकर स्टूडेंट पार्टी बना रहे हैं तो स्टूडेंट पार्टी बनाए, स्टूडेंट पार्टी में अगर आप अकेला 273 सीट लाते हैं तो आपका जो है लोकतंत्र में जो है मजबूत एक संगठन बन जाएगा। अगर मान लीजिए 273 नहीं लेके आ पाए, 273 के जगह पर आप 173 लिए आए, तो फिर भी आप सभी के पास जो है 100 सीट कम रहा है। तो 100 सीट अगर पाँच दल से मिलकर, मान लीजिए पाँच दल से मिलकर, पाँच दल में आपका हो जाएगा ये जेडीयू हो जाए, आरजेडी हो जाए, मतलब जितने भी है, कांग्रेस हो जाए, कोई भी आपके जो जिसमें मिले हो सम्मिलित है, अगर वो सभी आपको दे दे, वो अगर आपको दे तो उनको भी आपको कुछ हिस्सा देना होगा ना। अगर वो 100 सीट दे रहे हैं तो आपको उनको कुछ सीट हिस्सा देना होगा। हिस्सा में आप क्या देंगे? आप किसी का मंत्री पद दे देंगे, रेलवे विभाग दे देंगे, किसी को शिक्षा विभाग देंगे, किसी को खाद्य विभाग दे देंगे, किसी को फॉरेस्ट विभाग देंगे। इसी से जो है ना बहुसंख्यक शासन में जो है लोकतांत्रिक व्यवस्था का अनुरूप हो जाता है। इसमें होता है क्या कि पाँच पाँच आदमी मिलकर एक संख्या बनाया गया, एक संगठन बनाया गया, पाँच आदमी का पाँच माथा, पाँच पाँच तरीके के डायरेक्शन में काम करेगा, और उनका भी सीट था तो वो गलत करके भी जो है वो उनको कुछ किया भी नहीं जा सकता। तो यही चीज़ है कि इसमें लोकतांत्रिक व्यवस्था के अनुरूप नहीं हो पाती है बहुसंख्यक शासन में। अगला क्वेश्चन था कि आज दुनिया के लगभग कितने देशों में लोकतंत्र किसी न किसी के रूप में विद्यमान है। तो आप सभी को पता है कि दुनिया में 100 ऐसे देश हैं जहां लोकतंत्र की व्यवस्था है। लोकतंत्र की व्यवस्था बहुत ही अच्छा होता है, जिसमें 5 साल पे जो है सरकार बदलने का लोगों के पास ताकत होती है, जिससे लोग जो है अपने मन से जिस भी सरकार को बना सकती है। अगर उनको लगता है कि ये सरकार सही नहीं है तो इनको हटाया जाए, अगर इनको लगता है कि ये सरकार अच्छा है तो फिर से जिताया जाए। इससे क्या होता है कि सरकार जो भी रहेगा वो सरकार के अंदर में डर पैदा रहेगा। इसलिए लोकतंत्र रहना विकसित देश, विकास देश में जरूरी है। अगला क्वेश्चन था सवाल नंबर 7 में आप सभी से कि भारत में लोकतंत्र का इतिहास कितने वर्षों का है, तो यहाँ पर ऑप्शन ए दिया जा रहा है 40 वर्ष, ऑप्शन दिया जा रहा है 50 वर्ष और ऑप्शन सी दिया जा रहा है 60 वर्ष और ऑप्शन डी दिया जा रहा है इनमें से कोई नहीं। लेकिन यहाँ पर ऑप्शन सी दिए हुआ है कि भारत के लोकतंत्र इतिहास कितने वर्षों का था, 60 वर्ष का है, तो ये गलत है। देखिए आपको पता है कि 1947 में जो है भारत आज़ाद हो गया था, 1947 में आपका आज़ाद हो गया था और आप सभी का जो है ना संविधान लागू कब से हो गया था, वो 1950 से लागू आप सभी का हो गया था। 1950 में आप सभी का संविधान जो है लागू हो गया था। और अभी कितना चल रहा है, 2024, 24 साल इधर और 50 साल इधर, 74 साल 50 में लागू हुआ, यानी कि 75 साल का जो है ना आपका संविधान का इतिहास आप सभी का हो चुका है। चलिए अगर यहाँ पर 75 74 रहता तो आप 74 डालते, यहाँ पर 60 है सबसे हाई, तो सबसे हाई के हिसाब से आपको सबसे हाई डाल देना है, ठीक है। चलिए फिर क्वेश्चन, क्वेश्चन में हाँ ऐसे भी बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे कि क्वेश्चन जो है एग्जैक्ट वहाँ पर आंसर ना हो तो उनके आसपास के जो नंबर हो वही आंसर आपको होना चाहिए, ठीक है। चलिए निम्न में से कौन सी व्यवस्थाएँ उत्तरदायी एवं वैध है? उत्तरदायी एवं वैध है तो आप सभी को पता है कि लोकतंत्र व्यवस्था, आपको मैंने बताया है कि लोकतंत्र व्यवस्था जो है सबसे बेहतर व्यवस्था होता है। चलिए फिर अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस व्यवस्था में चुनाव नियमित रूप से होता रहता है? तो आपको ये भी पता है कि चुनाव किसमें सबसे अच्छा होता है, तो आपको पता है लोकतंत्र में। लोकतंत्र होता है जनता के प्रति उत्तरदायी, आपको ये भी पता है लोकतंत्र में जनता को उत्तर देना होता है, 5 साल में आपको इतना वादे किए हैं तो वो करना क्यों आपने क्यों नहीं किया। एक चीज़ और आपने देखा है कि यह जो यह जो चैप्टर है, यह चैप्टर में कितने अच्छे अच्छे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, मतलब जीरो मेहनत, इसमें ज़्यादा मेहनत ही नहीं है। अगर इस प्रकार से क्वेश्चन bihar police में दे, टेंथ बेस का है, तो गर्दा गर्दा उड़ा देगा सब लड़का, बिल्कुल गर्दा गर्दा उड़ा देगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के बारे में कौन सा कथन जो है वह सही है। ऑप्शन ए करा यह धर्म के आधार पर भेदभाव की मानहानि करता है, यह धर, एक, यह एक धर्म को राजकीय धर्म बनाता है, लोगों को कोई भी धर्म मनाने की आज़ादी यह नहीं है, महिलाओं को मतदान के अधिकार का अभाव है। देखिए यहाँ पर जो है क्वेश्चन, यहाँ पर भारतीय संविधान के बारे में इनमें से कौन सा कथन है जो है सही है, तो यहाँ पर होना चाहिए था यह, यह धर्म के आधार पर भेदभाव यहाँ नहीं किए जाते हैं, यहाँ धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं किए जाते हैं, ये कथन होना चाहिए था। तो अब ऑप्शन जाके ए होता, क्योंकि महिलाओं को मतदान का अधिकार है, लोगों को कोई भी धर्म मनाने की आज़ादी है। यहाँ ऐसा थोड़ी नहीं है कि आप हिंदू धर्म से हैं तो हिंदू का धर्म आपको रोका जा रहा है, या आप ईसाई हैं या सिख हैं या मुस्लिम हैं, यहाँ पर तो सभी धर्म के लोगों को मनाए जाते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन जो है इसको सही कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोकतंत्र, यहाँ पर देख रहे हैं लोकतंत्र को नोकतंत्र हो गया, थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है, आप लोग कॉपरेट समझदार हैं।
लोकतंत्र से संबंधित इनमें से कौन सा कथन जो है वो सही नहीं है? व्यक्ति की गरिमा के मार्ग पर अवरोध उत्पन्न करना, सामाजिक संघर्षों को टालने संभालने का तरीका देना, नागरिकों में समानताओं को बढ़ा देना, गलतियों को सुधारने की गुंजाइश करना। तो देखिए लोकतंत्र में संबंधित जो है व्यक्ति की गरिमाएं पथ प्रस्तावनाओं को जो है ना मार्ग में अवरोध उत्पन्न करना जो है ये गलत बात है। तो व्यक्ति की गरिमा मतलब स्वाभिमान को, व्यक्ति की स्वाभिमान को अगर आप उत्पन्न करते हैं, बाधा करते हैं, तो यह लोकतंत्र की गरिमा को जो है नष्ट कर रही है। तो आपका सही ऑप्शन हो जाएगा ए। फिर अगला क्वेश्चन आप सभी से क्या कर रहा है कि लोकतंत्र के परिमाण में, लोकतंत्र के परिणामों के संदर्भ में कौन सा कथन जो है सही है? तो यहाँ पर दिया गया है लोकतंत्र में किसी भी प्रकार के टकराव की संभावना नहीं रहती है। लोकतंत्र अपने नागरिकों के बीच आर्थिक असमानताएं खत्म करने में पूर्णतः असमर्थ है। लोकतंत्र विविधताओं में सामंजस्य लाने में समर्थ है। गरीब देशों के विकासशील के लिए तानाशाही चाहिए, तो जो कि ये भी गलत है। गरीब देशों के गरीब देशों के विकास के लिए तानाशाही चाहिए, जो कि ये सौ परसेंट गलत है, क्योंकि गरीब देश है वहाँ पर तानाशाही रहेगा, सरकार वहाँ पर अपना मनमानी करेगा, जब मन तब बिजली देगा, जब मन तब पानी देगा, जब मन तब राशन देगा, तो ऐसे में गरीब देश विकास नहीं कर पाएगा। इसका राइट ऑप्शन होगा लोकतंत्र विविधताओं में सामंजस्य लाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है लोकतांत्रिक संसन लोकतांत्रिक शासन व्यवस्थाओं के संदर्भ में कौन सा कथन जो है वह सही है? लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में संदर्भ में कौन सा कथन सही है? आर्थिक असमानताओं का अभाव होना, निर्णय लेने में देरी परंतु सही निर्णय लेने की संभावना, लोगों के बीच टकराव का अभाव या सामाजिक असमानताओं का अंत। आपको बताया था मैंने कि लोकतंत्र शासन जो व्यवस्था है वो जटिल व्यवस्था है। आपको बताया था पंचायत से लेकर आपका राष्ट्रपति तक है, आपका डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक है। तो लोकतंत्र शासन व्यवस्था थोड़ा जटिल है, लेकिन यहाँ पर जो है निर्णय जो है सही और संभावना जो है लगभग लगभग सही निर्णय लिए जाते हैं। ये संविधान के नियम के अनुसार है। लेकिन आपको पता है भारत देश में जैसे बिहार देश में कितना करप्शन है, और यहाँ पर जो है नाम का जो है संविधान है, लेकिन यहाँ पर चलता है चाचा विधायक है तो आपका पैर भी चलता है। ठीक है, चलिए फिर क्वेश्चन है कि लोकतंत्र का मूल उद्देश्य क्या है? लोकतंत्र का मूल उद्देश्य क्या है? तो आप सभी का पता है कि लोकतंत्र का मूल उद्देश्य है जनता को जो है रोटी, कपड़ा, मकान और शिक्षा, स्वास्थ्य, ये सभी चीज़ों को अच्छे से प्रोवाइड कराना, सामूहिक सम्मति, व्यक्तिगत निर्णय, व्यक्तिगत आदर्श, सामूहिक का निर्णय, ये सभी चीज़ें। लोकतंत्र कहलाने में होता है। लोकतंत्र कहलाने में कैसा महसूस होता है तो आप सभी को पता है। लोकतंत्र राज आ, मतलब आप सभी जानते हैं कि जहाँ पर राजा का शासन चले उससे बेहतर है कि लोकतंत्र का शासन चले। तो लोकतंत्र में लोगों के पास जो है बहुत ही ज़्यादा शक्तियाँ मिल जाती है। जिस समय आप सभी का वोट होता है उस समय आपको बहुत ही ज़्यादा पावर हो जाता है कि आप किसको किसी को जिता भी सकते हैं, तो इसलिए गर्व महसूस होता है। अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र नागरिकों को देता है। लोकतंत्र नागरिक नागरिकों को क्या देता है? तो वो सम्मान देता है। इनमें से कौन तथ्य लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के अनुरूप नहीं है? इनमें से कौन सा तथ्य जो है लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के अनुरूप नहीं है? तो वह है कानून के समक्ष असमानताएं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोकतंत्र करता है विभिन्नता, विभिन्ना, लोकतंत्र कराता है विभिन्ना, विभिन्न सम्मान, अपमान, निरादर या उपयुक्त में सभी। तो लोकतंत्र कराते हैं सम्मान भी और अपमान भी, अगर आप गलत करते हैं तो निरादर भी, यानी कि उपयुक्त में सभी। तो लोकतंत्र कराता है व्यक्ति को अलग अलग तरीके से सम्मानित। अगला क्वेश्चन है, भारतीय लोकतंत्र के प्रति लोगों की क्या है? आस्था है, अनास्था है, अविश्वासी है, इनमें से कोई नहीं। तो भारतीय लोकतंत्र के प्रति लोगों की जो है आस्था है, इस, इसका रीज़न यही है कि भारत के लोकतंत्र में जनता जो है वो भगवान होते हैं और जनता जो है उनको चुन के बनाती है, तो लोकतंत्र पर पूरा भरोसा रहता है। दोस्तों अभी जो है और क्वेश्चंस हैं, तो मैं चाहता हूं कि आपको दो चार क्वेश्चन और करा दूं, उसके बाद कुछ चीज़ें और आप सभी को मैं बता दूं थोड़ा सा, क्योंकि स्टडी ज़रूर है, ज़रूरी है, लेकिन स्टडी के साथ साथ मोटिवेशन भी थोड़ा ज़रूरी है, स्टडी प्लान भी ज़रूरी है। थोड़ा सा मैं यहाँ पर आप सभी को मैं बता दूँ ताकि आप सभी के पास एक तरीका आ जाए। देखिए मैं पांच क्वेश्चन और कराने वाला हूँ, है ना। देखिए अगर आप लोग bihar police कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं तो ये अच्छी बात है, लेकिन आप सभी जो है मॉक टेस्ट भी दें, मॉक टेस्ट भी दें। अब ये सोचेंगे कि सर मॉक टेस्ट कहाँ दे, आप पेड तो नहीं बताएंगे। देखिए मॉक टेस्ट आपको जहाँ देने का मन है वहाँ दे सकते हैं। मॉक टेस्ट आपको जहाँ पर भी टेलीग्राम पर मिल रहा है टेलीग्राम पर दे दीजिए, किसी के ऐप में जाकर देने को मिल रहा है, फ्री में मिल रहा है फ्री में ले लीजिए, पेड में मिल रहा है पेड में मिल लीजिए। अब ये आप सोचेंगे कि सर मॉक टेस्ट क्यों बोल रहे हैं। देखिए मॉक टेस्ट से ना आपके आत्मविश्वास बढ़ेगा। सौ क्वेश्चन उसमें दिए जाएंगे, आप पूरा मतलब सब्जेक्ट के क्वेश्चंस होते हैं, तो आपको कौन क्वेश्चन आएगा कौन क्वेश्चन नहीं आएगा वो मॉक टेस्ट में पता चल जाता है। और आपको जो है एक चीज़ पता चलेगा कि आपने कितना क्वेश्चन को सही किया है, आप कितने कटअप से दूर में है, ये सभी आपको पता चलते रहेगा। तो इसलिए आपको मॉक टेस्ट देना है। मॉक टेस्ट देने के बाद आपके कौन से सब्जेक्ट में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन गलत होते हैं उस सब्जेक्ट को जो है थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग करेंगे। क्या करेंगे? थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग आप लोग करेंगे, ठीक है, थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग आप लोग करेंगे। स्ट्रॉन्ग करेंगे तो मॉक टेस्ट में नंबर इंक्रीज जो है आप सभी का होते रहेगा, ठीक है। चलिए, और आप लोग क्लास कौन से डिस्ट्रिक्ट से देख रहे हैं ये भी आप लोग बताएंगे। लोकतंत्र में निर्णय लिया जाता है, आप सभी को पता है, विधायिका की स्वीकृति से।
लोकतंत्र व्यवस्था होती है, कैसी होती है? तो लोकतंत्र व्यवस्था होती है खुशहाली व्यवस्था। भारतीय लोकतंत्र निरंतर बढ़ रहा है विकास और उन्नति की ओर। लोकतंत्र की सफलता निर्भर करती है नागरिकों की विवेकपूर्ण सहभागिताओं पर। लोकतंत्र का कौन सा गुण जो है वह सही नहीं है? तो लोकतंत्र का गुण जो है बहुसंख्यकों का शासन करना, आप सभी को पता है, बहुसंख्यक शासन अच्छा नहीं होता है। चलिए आप सभी को 25 क्वेश्चन आप लोगों को मैंने करा दिया है। अगले पार्ट में आप सभी को 25 क्वेश्चन और आपको करा देंगे। 25 क्वेश्चन में आप लोग ईमानदारी से बताएंगे कि क्वेश्चन कितने आसान थे, और अगर आपको ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे तो आप लोग कितने क्वेश्चन जो है अगर मिसलीडिंग भी रहे तो आप कितने में कितना 25 में 25 लाएंगे या नहीं लाएंगे। किस डिस्ट्रिक्ट से देख रहे हैं ये भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे, ठीक है। धन्यवाद।